क्या आपने कल हर्दिक पांडिया वाला मैच देखा? चलो हर्दिक पांडिया वाला नहीं बोलते हैं गुजराट टाइटिन्स वर्सेज मुंबई इंडियन्स देखा? तरीका से तो मैच वही था ना भले मैच हर्दिक पांडिया के असपास घूम रहा था मतलब बातें उनके बारे में होड़ी और बातें तो छोड़िये मतलब जब वो टास करने आए तो वहां से मॉमेंट शुरू हुआ तो मतलब मैंने सुचा कि अगर आप मेंसे किसी ने कल का मैच मिस कर दिया है तो आपको इस मैच के बारे में बताता हूँ और अगर देखा तो इस मॉमेंट को री लिव कराता हूँ ताकि आपको याद आए कि यार इस मैच मों हुआ क्या क्या लेकिन अगर आपने मैच मिस कर दिया था फिर तो ये कहानी आपको ज़रूर सुननी पड़ेगी क्योंकि मैच शुरू होता है टॉस की बात आती है और अगाश चुपरा ने पहले ही कह दिया था कि मुझे इंतजार है उस दिन का जब हार्दिक पांडिया नरिंदर मोधी स्टेडियम में उतरेंगे लेकिन गुजराट टाइटेंस के लिए नहीं मुंबई इंडियन के कप्तान बनके जब टॉस करने आएंगे तो क्या होगा क्या गुजू लोग जो है वो एकसेप्ट करेंगे इस चीज़ को नहीं नहीं बिल्कुल भी एकसेप्ट नहीं किया जैसे ही हार्दिक पांडिया स्टेप इन करते हैं हर तरफ एक ही आवाज होती है जैसे फुटबॉल मैच्चेस में बूइंग होती है न वैसे बूइंग हो रही थी हार्दिक पांडिया की और लगा कि यार ऐसा कैसे हो सकता है मतलब केवीन पीटरसन ने का कि मैं पहली बार इंडिया के अंदर किसी इंडियन प्लेयर के लिए बूइंग होते हुए सुन रहा हूँ और ये मतलब बताता है कि रोहित शर्मा का क्या क्रेज है जिस तरह हार्दिक पांडिया की इंटरी से किसी को दिक्कत नहीं थी लेकिन जिस तरह से वो इंटरी हुई जिस तरह से रोहित शर्मा को साक डाउन करा दिया गया इशू वहां से शुरूआ क्योंकि देखिए कपतान तो धोनी भी बदले ना चला कि अच्छा ऐसा कुछ होने वाला है हमारा ही कपतान बदलने वाला है आप याद कीजिए विराट कोली भी बदले थे कपतान से उन्होंने भी हैंड ओवर करा था यहां पर अगर वो चीज होता तो शायद यह बूइंग से बज जाते लेकिन यहां पर ऐसा हुआ नहीं यहां पर रातो रात गेम हो गया और एकदम से हर्दिक पांडे आ जाते हैं कैप्टन हर्दिक पांडे आ फॉर यू आ जाते हैं और वहीं से शुरू हुआ यह मैच जहां से बूइंग शुरू ही लेकिन चली बूइंग हो गई, टॉस हो गया, चले गए, अब मुंबई इनिस पहले गेंदाजी कर रही थी, पहला ओवर, पहला ओवर सबको इंतिजार था बुम्रा का, सबको पता है मुंबई इनिस अकर गेंदाजी कर रही है, पहला ओवर यार बुम्रा ही करेंगे, बुम् नहीं आए फिर सब पूछने लगे एरफार बढ़ाने तो ट्वीट तक कर दिया कि वेर इस जिस पर दूम्रा केविन पीटरसन कह रहे हैं कि यह क्या कर रहे हैं मतलब इनके पास कॉज़ी है वोड है बुम्रा है लेकिन बुम्रा से वाइड बॉल्स नहीं बॉल से बॉलिंग इसका मतलब पाच डॉट बॉल डाल दी और जो एकॉनमी थोड़ी खराब हो रही थी उसको सब समाल दिया एक दम से समाल दी एकॉनमी लेकिन उसके बावजूद उस पहले दस ओवर में 99 रन आ गये जीटी के लेकिन जिस पर दूम्रा उसके बाद आकर के अगले तीन और ज मुझे बताई याद करके रोहिश शर्मा को बाउंडरी पर खड़ा हुए देखा मतलब थुरूआउट दमैस की बाउंडरी पर ही खड़े है नहीं देखा होगा कल हार्दिक पांडिया वह सबको दिखा दिया और लिटरली जहां पर मैच आता है वहां पर बहुत सारे कैमर कि हार्दिक पांडिया इस तरह से कैसे कर सकते हैं मतलब आप सीनियर हैं कप्तान हैं आपकी वज़े से यहां पर हो याद कीजिए 16 सीजन जब रोहिश शर्मा ने कहा था कि मुझे ये बंदा चाहिए अपनी टीम में खराब सीजन होने के बावजू जहां पर टीम कह रही थ 10-20 लाक में आये थे कहा कि ड्रॉप कर देते हैं अगर रंजी अच्छा रहा तो फिर उठा लेंगे लेकिन रोहिट ने कहा नहीं नहीं मुझे खिलाडी चाहिए ड्रॉप मत कीजिए उनको बुलाया बुला करके रोक करके रखा और उन्होंने आज मतलब आते ही ऐसा ट्री मुमेंट की तरफ आते हैं दूसरा मुमेंट सीधा आपको सेकंड इनिंग में लेकर चलता हूं दूसरा मुमेंट आशीश नहरा के बारे में बात करूँगा थोड़ा सा अलट पिलट करके बात करूँगा बिकुस बहुत सारे मुमेंट थे तो मेरे हिसाब से यह सेकंड मु कुछ सिखा दिया, सब कुछ समझा दिया था, और उसके बाद इस बार उनको बुलाया, Spencer को का सुनो मेरी बात, ऐसे ऐसे करना है, और उन्होंने Spencer गया, और मानो एक एक बॉलो, वहाँ से बता रहे हैं, अगली उपर, नीचे, छोटी रखो, आगे फिको, लेकिन अचानक से उमेश यादव सामने आदाए है, और जब उमेश यादव आते हैं, तो लोग कहते हैं, यार उमेश को क्यों दे दिया, उमर्जई को देते हैं, तो ठीक रहता, और हुआ भी कुछ ऐसा ही, उमेश को दिया, और ये भी एक मुमेंट है, यहां पर भी मुमेंट है, मुमेंट यह है कि हार्दिक पांडिया ने पहली बॉल पर छक्का मार दिया, दूसरी बॉल पर चौका मार दिया, कुछ 17 रन आइगेस चाहिए थे, वहाँ पर 19 रन चाहिए थे वहाँ पर, और 19 में से 10 आ गए, चार में बस 9 बचरे होते हैं, और लगता यार, अब तो मैच निकल गया, एक आद बाउंडरी और आएगी और मैच खतम हो गया, लेकिन उसके बाद अगली बॉल पर पांडिया आउट हो जाते हैं, तो जब पांडिया रन मार रहे थे, वहाँ पर मुमेंट है कि उनके पास आशिश नहरा ने कमाल कर रहा है, पिछले दो सीजन में वह कमाल यहाँ पर भी दिख रहा है, तो ये दूसरा मुमेंट था जहांपर आशिश नहरा ने कमाल कर रहा था, एक मुमेंट बढ़ा इंट्रेस्टिंग यह था कि जब राशुद खान के इंद बाजी कर रहे थे, वहाँ पर Tim David खेल रहे थे और सामने तिलक वर्मा थे तिलक वर्मा रन मारते हैं स्ट्राइक करते हैं और Tim David जो है वो भागने से माना करते थे अब सब कहने लगे कि भाई या Tim David तुम इतने बड़े खिलाडी हो उसे हूस माना सब एक दम तुम क्यों डर रहे हो तो राशित ख पीच में एक transl απ सब्सक्राय के प्रिक दो परते हार्टिक पांडिया को ये वताना की जी आपने गल्ती करी हैं ये अर्कुराइब इतनी होती ती आसी बोहिंगा ने है आप मोग उ सोच लीजे तो कुछ इस तरह के मुउमेंट से इस मैच के एकदम सिनेमा था मतलब ये इंडियन प्रीमियर लीग मतलब इंडिया पैसा वसूल लीग कहिए या इंकरिडिबल प्रीमियर लीग कह दीजी आई पेल को यह कुछ ऐसा मैच था और बिलकुल जैसे कल वाले मैच में गार के मैंगे बड़ा मझा आया था आब लग रहा है कि हाँ जी IPL is IPLING ये बढ़ा trend चल रहा है कि IPL is IPLING तो कुछ इस तरह का राया ठोड़ी लंबी वीडियो जरूर हो गई लेकिन बहुत मज़ेदार था और ये सारे कोई मुवमेंट छोड़ दिया हो अगर ऐसा हुआ हो तो आप मुझे जरूर कॉमेंट सेक्षिन ने बताईएगा कि कौन सा वो मुवमेंट हुआ जो आपको बड़ा अच्छा लगा बट मैं में मेंशन करना भूल गया अगर कोई ऐसा रह गया हो तो बाके वीडियो को शेयर लाइक और शेयर जरूर करें और जाते जाते हैं चानल को सब्सक्राइब करते जाएं